बच्चों, इस रामराजी इंटर कॉलेज नारायणपुर प्रीतमपुर हीरापुर अंबेडकर नगर की ऑनलाइन वर्चुअल क्लास में आप सभी का स्वागत है। आज आप कक्षा आठ के विज्ञान में अध्याय चार के अंतर्गत पदार्थ, धातु और अधातु पढ़ेंगे। यानी कि धातु किसे कहते हैं और अधातु किसे कहते हैं, इनके कौन कौन से गुण होते हैं, इसको हम कैसे पहचानेंगे, आज इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो ध्यानपूर्वक आप लोग सुनिए। आपने <clears throat> एल्युमिनियम, तांबा आदि जैसी कुछ पदार्थों से परिचित होंगे। आपने लोहा देखा होगा, एल्युमिनियम देखा होगा, तांबे के तमाम बर्तन देखे होंगे, जैसे कुछ पदार्थों से परिचित होंगे। यहाँ देखिए आपको साड़ी में कुछ पदार्थ भी दिए गए हैं, यहाँ पे देख लीजिए, वस्तु, दिखावट, कठोरता। तो यहाँ देखिए लोहा है, तो लोहा दिखने में कैसा होता है, चमकदार। ये कोयला, ये सल्फर, एल्युमिनियम और ये तांबा हो है, ठीक है ना। अब इसको हम पहचानेंगे कैसे? इनको पहचानने के लिए सबसे ज़रूरी ये है कि इनके हम भौतिक तथा रासायनिक गुणों के बारे में जानें। अगर जब तक हम इनके भौतिक और रासायनिक गुणों को नहीं जानेंगे तब तक इनको हम पहचान नहीं सकते हैं, ठीक है ना। तो भौतिक और रासायनिक गुणों के आधार पर हम इन्हें पहचानेंगे। स्मरण करिए कि चमक और कठोरता क्या है, चमक और कठोरता भौतिक गुण हैं। धातुओं और अधातुओं के भौतिक गुण को भी जान लेते हैं कि क्या है इनके भौतिक गुण। तो यहाँ पे हेडिंग लगी बनी हुई है। क्या आपने लोहार को लोहे के टुकड़े अथवा लोहे से निर्मित वस्तु जैसे फावड़ा, बेलचा, कुल्हाड़ी, खुरपी, कुदाली, तमाम प्रकार के इस तरीके के सामान को आप देखे होंगे, उसको पीटते हुए देखे होंगे भट्ठी में। क्या इन वस्तुओं को पीटने पर आप इनके आकार में कोई परिवर्तन पाते हैं? जब लोहार इन वस्तुओं को पीटता है तो इनके आकार में आपको कुछ परिवर्तन मिलता है कि नहीं मिलता है? क्या कोयले के टुकड़े को पीटने पर भी वैसा ही, वैसे ही परिवर्तन की अपेक्षा करते हैं? जैसे लोहार जब लोहा पीटता है उसमें कुछ ना कुछ परिवर्तन होता है, फैलाव होता है, बढ़ता है। क्या कोयले को भी पीटने पे उस तरीके के परिवर्तन की आप अपेक्षा कर सकते हैं कि जैसे उसमें होता है इस तरीके के परिवर्तन कोयले में भी हो सकता है? तो इसको और सटीक समझने के लिए हमें एक प्रयोग के माध्यम से गुजरना पड़ेगा। तो पहले आप ये प्रयोग देख लीजिए। एक लोहे की कील, एक कोयले का टुकड़ा, एक मोटे एल्युमिनियम तार का टुकड़ा और एक पेंसिल लेड लीजिए। पेंसिल लेड का मतलब जो पेंसिल आप लोग यूज़ करते हो, बीच में जो पेंसिल का लेड होता है उसको लेड बोलते हैं। लोहे की कील लेकर उसे हथौड़े द्वारा पीटिए, परंतु ध्यान रहे, आप अगर घर पे ये प्रयोग करते हैं तो ध्यान रखिएगा कि हथौड़ा आपकी उंगली पे ना लगे। तो ये प्रयोग है इसको समझने के लिए। तो यहाँ पे देखिए चित्र के माध्यम से बता दिया भी है कि ये एक हथौड़ा है और यहाँ पे ये देखिए हथौड़ा है और ये लोहे की कील है, ठीक है ना। तो हथौड़े से लोहे की कील को क्या करना है, पीटना है, ठीक है ना। प्रक्रम में आप स्वयं को चोटिल ना करें, ये चेतावनी है। जोर से पीटने का प्रयास करिए, एल्युमिनियम के तार पर भी जोर से चोट करिए। इस प्रकार का प्रक्रम कोयले के टुकड़े और पेंसिल लेड के साथ भी करिए। अपने प्रेक्षणों को जो नीचे साड़ी दी गई है उसमें आप लिखेंगे कि कौन कौन से परिवर्तन होते हैं। तो आप जब घर पे करिएगा तो इस तरीके की एक साड़ी बना लीजिएगा, फिर लिखिएगा। वैसे हम बता दे रहे हैं, लोहे की कील पीटने से ये क्या होगा, लोहे की कील चपटी हो जाएगी, चपटी होगी और बढ़ेगी, ठीक है ना। तो ये हो गया पहला। कोयले का टुकड़ा पीटने से कोयला क्या हो जाएगा, चूरा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, चूरा, ठीक है ना। एल्युमिनियम की तार पीटने से ये क्या होगा, बढ़ेगा। सीट क्या होगी एल्युमिनियम की, बढ़ेगी, पतली होगी और पतला हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये क्या होगा, पतला होगा।
पतला होगा, ठीक है। एल्युमिनियम के तार, अब पेंसिल का लेड देख लीजिए, ये जो पेंसिल का लेड होता है इसको भी पीटने पे क्या होगा, ये चूरा बन जाएगा, ठीक है ना, चूर हो जाएगा, छोटे छोटे टुकड़ों पार्ट में बढ़ जाएगा। लेकिन लोहे की कील और एल्युमिनियम का तार ये छोटे छोटे टुकड़ों में नहीं होगा, इसमें तन्यता होती है और ये बढ़ेगा, ठीक है ना। और वहाँ पे आगे आप देखेंगे कि लोहे की कील और एल्युमिनियम के तार को पीटने पर उनके आकार में क्या होता है, परिवर्तन, जैसा कि अभी हमने बताया। आप संभवतः मिठाई को सजाने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले चांदी के वर्क से परिचित होंगे। आप एल्युमिनियम पन्नी पणिका द्वारा खाद्य पदार्थों को लपेटने के उपयोग से भी अवश्य परिचित होंगे। धातुओं का गुण जिसके कारण उन्हें पीट कर शीट में परिवर्तित किया जाता है। तो आप जान लीजिए कि चांदी वर्क और एल्युमिनियम की शीट जिसमें खाना जो है, तो देखिए धातुओं का वह गुण जिसके कारण पीट कर उन्हें शीट में परिवर्तित किया जाता है वो क्या कहलाता है, आघात वर्धनीयता। क्या कहते हैं उसको, आघात वर्धनीयता कहलाता है। यह धातुओं के अभिलाक्षणिक गुण हैं। जैसे आपने देखा होगा कि कोयले और पेंसिल, कोयले और पेंसिल लेड जैसे पदार्थ का यह गुण प्रदर्शित नहीं करते हैं। क्या हम इन्हें धातु कह सकते हैं? नहीं, इन्हें हम अधातु की श्रेणी में रखते हैं। तो धातुओं का एक यह गुण हो गया कि उन्हें पीट कर पतली शीट में परिवर्तित किया जा सकता है। ऐसे गुण वाले या ऐसे धातु जो है जिनमें यह गुण पाया जाता है तो उसे क्या कहते हैं हम, आघात वर्धनीयता कहते हैं। क्या आप बिना प्लास्टिक या लकड़ी के हत्थे वाले गर्म धातु के पात्र को स्वयं को बिना आघात पहुंचाए पकड़ सकते हैं? तो नहीं पकड़ सकते, क्योंकि काफ़ी वो हीट होता है। क्यों? कुछ अन्य अनुभवों की सूची बनाने का प्रयास करिए जिसमें एक लकड़ी या प्लास्टिक का हत्था आपको घायल होने से बचाता है। तो इसको हम स्पष्ट कर देते हैं कि धातुएँ जो होती हैं ऊष्मा की सुचालक होती हैं और अधातुएँ, अधिकतर अधातुएँ लगभग वो ऊष्मा की कुचालक होती हैं। तो ये गुण यह भी धातुओं में पाया जाता है कि धातुएँ जो हैं वो ऊष्मा की सुचालक या मतलब अच्छी चालक होती है, इसलिए आप धातु को पकड़ते हैं तो आप, और अधातु का जैसे कुकर में हत्था लगा होता है, चाय के उसमें हत्था लगा होता है, या तमाम इस तरीके से हत्था लगा होता है जिसको हम छूते हैं, या, या जो प्रेस आप लोग इस्त्री आयरन करते हैं उसमें भी हत्था लगा होता है, तो वो जो उसको छूने से वो उसमें हमें ऊष्मा नहीं महसूस होती। क्यों नहीं महसूस होती? क्योंकि अधातुएँ जो होती है ऊष्मा की कुचालक होती हैं और धातुएँ जो है ऊष्मा की सुचालक होती हैं, ठीक है ना। तो इसी में तो आपने देखा होगा कि तमाम तरीके के ऐसे जो है बर्तन आते हैं कि जिसमें जो है वो प्लास्टिक का हैंडल लगा होता है, और जो धातुएँ होती है अभी हमने बताया जैसे कि ऊष्मा की सुचालक होती हैं और अधातुएँ जो हैं वो ऊष्मा की जो है कुचालक होती हैं, ठीक है ना। तो बच्चों आज की क्लास में इतना ही, दूसरी क्लास में और हम स्पष्ट रूप से इसे बताएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। चार बजे तक आप लोग होमवर्क करके अवश्य भेजिएगा, ठीक है ना।